हेलो एवरीवन, आज हम लोग Magnetic Properties of Matter इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Magnetic Properties of Matter, हमें यहाँ पे देखना है कि मैटर की मैग्नेटिक क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। तो इसमें हम सबसे पहले देखेंगे कि जो भी मैटर होगा उसको हम ब्रॉडली दो टाइप में कैटेगराइज कर सकते हैं। एक तो हम बोल सकते हैं मैग्नेट्स या फिर परमानेंट मैग्नेट्स और नॉन मैग्नेट्स। जो भी मैटर हम देखते हैं उसको हम ऐसे दो पार्ट में कैटेगराइज कर सकते हैं, या तो मैग्नेट होंगे या मैग्नेट नहीं होंगे। तो पहले हम यहाँ पे मैग्नेट्स के बारे में देखेंगे, फिर हम नॉन मैग्नेट्स के बारे में देखेंगे। नॉन मैग्नेट्स को हम देखेंगे कि जब हम मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो वो कैसे बिहेव करते हैं, उसके बेसिस पे हम देखेंगे इनके भी टाइप होते हैं, डायामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक, तो ये सब देखेंगे। तो अभी हम ये स्टार्ट करते हैं अभी परमानेंट मैग्नेट के बारे में। तो हम लोग मैटर में सबसे पहले देख रहे हैं परमानेंट मैग्नेट के बारे में। तो परमानेंट मैग्नेट हम किसको बोलते हैं? परमानेंट मैग्नेट वो ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करते हैं। जब भी हम कोई परमानेंट मैग्नेट को अगर फ्रीली सस्पेंड करते हैं ना, कोई भी हमने एक ऐसे एक मैग्नेटिक बार लिया और उसको फ्रीली सस्पेंड किया, तो ये देखा जाता है कि ये हमेशा geometric geographical north south direction में ही रुकता है। तो इधर हमारा जियोग्राफिकल नॉर्थ है मान लीजिए, इधर जियोग्राफिकल साउथ है, तो मैग्नेट हमेशा उसकी तरफ पॉइंट कर रहा होगा। ये हमारा है जियोग्राफिकल नॉर्थ, नॉर्मल जो आप नॉर्थ बोलते हो उसी को बोल रहे हैं, और ये हमारा जियोग्राफिकल साउथ ना, जो आप नॉर्थ साउथ बोलते हो वही है। तो जब भी, भी हम फ्रीली सस्पेंड करते हैं कोई भी परमानेंट मैग्नेटिक बार को, तो हमेशा देखा जाता है कि वो जियोग्राफिकल नॉर्थ और साउथ के डायरेक्शन में रुकता है। तो इस बेसिस पे हमने मैग्नेटिक बार के पोल्स डिफाइन किए हैं। जो नॉर्थ के साइड में रुकता है उसको हम बोलते हैं नॉर्थ पोल, और जो साउथ के डायरेक्शन में रुकेगा उसको हम बोलेंगे साउथ पोल। तो इनको हम लोग पोल बोलते हैं, नॉर्थ पोल और ये हमारा साउथ पोल। ये पोल जो होता है ये कोई भी मैग्नेट का वो पार्ट है जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा होती है। यहाँ और यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा होती है। अगर आप आयरन के फाइलिंग्स लो और इसके ऊपर डालो तो सबसे ज़्यादा फाइलिंग्स यहाँ पर और यहाँ पे चिपक जाएंगे। फिर और कभी भी हम इस कोई भी मैग्नेट से पोल्स को अलग नहीं कर सकते हैं ना। अगर आप सोचो कि कोई भी मैग्नेट को हम ऐसे कट कर दें तो उससे पोल्स अलग हो जाएंगे, तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता। अगर हम इसको बीच से कट करते हैं तो वहाँ पर दो मैग्नेट आ जाते हैं, साउथ है इधर नॉर्थ आ जाएगा, और यहाँ पर साउथ, यहाँ पे ऑलरेडी नॉर्थ था तो इधर साउथ आ जाएगा ना। जब ये दोनों कंबाइन थे तो नॉर्थ और साउथ मिलके यहाँ पे कोई पोल नहीं था, लेकिन अलग होने पे नए पोल्स बन जाते हैं। मतलब हम कोई भी मैग्नेट से कभी भी पोल्स को अलग नहीं कर सकते, ये हमेशा दोनों पोल्स एक साथ ही पाए जाएंगे। फिर इन पोल्स को क्वांटिटेटिवली हम लोग पोल स्ट्रेंथ के टर्म में डिफाइन करते हैं। ये कितना पोल है, अब पोल की स्ट्रेंथ कितनी है, उसके लिए हमने पोल स्ट्रेंथ करके टर्म डिफाइन किया हुआ है। Quantitatively pole is defined as pole strength, और उसको हम एम से डिनोट करते हैं। यहाँ पर जो भी हमारा नॉर्थ पोल होगा नॉर्थ पोल को हम बोलते हैं एक तरह से प्लस एम चार्ज वहाँ पे रखा है, प्लस एम मैग्नेटिक चार्ज है। जितना ज़्यादा एम होगा उतना ज़्यादा हम बोलेंगे पोल स्ट्रेंथ है, और यहाँ पे बोलेंगे माइनस एम। नॉर्थ पोल को हम बोलते हैं पॉजिटिव पोल स्ट्रेंथ या फिर पॉजिटिव मैग्नेटिक चार्ज, और माइनस एम साउथ पोल को हम निगेटिव पोल स्ट्रेंथ या फिर माइनस एम से डिनोट करते हैं। इसको हम निगेटिव मैग्नेटिक चार्ज बोलते हैं। तो जैसे आप इलेक्ट्रिक फील्ड में डाइपोल देखते थे कि दो plus Q minus Q charge कुछ डिस्टेंस पे रखे हैं तो एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है। तो वैसे ही आप यहाँ इमेजिन कर सकते हो, नॉर्थ पोल को आप सोच सकते हो कि वो पॉजिटिव मैग्नेटिक चार्ज है, साउथ पोल को सोच सकते हो कि वो निगेटिव मैग्नेटिक चार्ज है, और दो ऐसे मैग्नेटिक चार्ज कुछ सेपरेशन पे रखे हुए हैं। तो हर एक मैग्नेटिक बार जो है वो एक मैग्नेटिक डाइपोल है ना? कभी भी ये दोनों पोल्स आपको अलग-अलग नहीं मिलेंगे। फिर देखो, जैसे आपने इलेक्ट्रिक डाइपोल में एक टर्म डिफाइन किया था इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, वैसे हम यहाँ पर इनके लिए भी डिफाइन करते हैं मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट। उससे पहले एक चीज और है, कोई भी जैसे हमने एक मैग्नेटिक बार लिया तो इसकी ज्योमेट्रिकल लेंथ मान लीजिए एल जी है कुछ ज्योमेट्रिकल लेंथ, और इसके जो पोल्स होते हैं वो एग्जैक्टली एंड पे नहीं होते, थोड़ा एंड से अंदर होते हैं। मान लीजिए इधर नॉर्थ पोल है, इधर साउथ पोल है, तो वो थोड़ा एंड से अंदर है, तो दोनों पोल से पोल तक की डिस्टेंस को हम मैग्नेटिक लेंथ बोलते हैं। यहाँ पे एल एम जो है उसको बोलेंगे मैग्नेटिक लेंथ, और एल जी जो है वो ज्योमेट्रिकल लेंथ है। हमेशा ये देखा गया है कि जो एल जी होता है वो एल एम से ग्रेटर होता है, बहुत हल्का सा एल एम छोटा होता है। ये लगभग जो एल एम होता है वो point eight four times of L G होता है। अगर क्वेश्चन में आपको मेंशन किया है कि इसको अलग लेना है तो हम लेंगे, अदरवाइज हम नॉर्मली इसको सेम ही ले लेते हैं। एल एम और एल जी को नॉर्मली हम सेम ही ले लेते हैं। तो अगर हम मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट डिफाइन करें हर एक मैग्नेट का स्ट्रेंथ हम लोग मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट के टर्म में मेजर करते हैं। तो अगर हम कोई भी मान लो एक मैग्नेटिक बार लेते हैं तो यहाँ पे हम मानेंगे नॉर्थ पोल पे मतलब प्लस एम चार्ज रखा है, साउथ पोल पे माइनस एम चार्ज, और इनके बीच की डिस्टेंस कुछ एल है। मैग्नेटिक लेंथ है, अगर नहीं कुछ मेंशन है तो वही ज्योमेट्रिकल लेंथ ले लेंगे। तो इसका मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट को हम लोग एम से दिखाएंगे। इसकी वैल्यू होगी जैसे इलेक्ट्रिक में करते थे, पॉजिटिव चार्ज इंटू उनके बीच की डिस्टेंस। और इसका डायरेक्शन किधर होगा, ये हमारा मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट है एम, और इसका डायरेक्शन किधर होता है, from negative charge to positive charge ना। ये एक वेक्टर क्वांटिटी है जिसका डायरेक्शन होगा, अगर ऐसे हमने मैग्नेट लिया हुआ है नॉर्थ साउथ, तो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट का डायरेक्शन इधर को होगा। Direction of M will be from negative magnetic charge to positive magnetic charge. अब जैसे हमने इलेक्ट्रिक डाइपोल की वजह से फील्ड निकाला था, इलेक्ट्रिक डाइपोल पे टॉर्क देखा था, पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला देखा था, वो सारी चीजें हम लोग यहाँ पर मैग्नेटिक डाइपोल के वजह से भी देख सकते हैं। बट उससे पहले हम लोग मैग्नेटिक डाइपोल का मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एक बार ड्रॉ करेंगे, वो कैसे जाती हैं। अगर हम कोई भी एक ऐसे मैग्नेट लेते हैं तो यहाँ पे नॉर्थ पोल बोल रहे हैं, मतलब एक तरह से यहाँ पॉजिटिव मैग्नेटिक चार्ज है, साउथ पोल मतलब निगेटिव मैग्नेटिक चार्ज। तो पॉजिटिव मैग्नेटिक चार्ज से हम बोलेंगे ऐसे लाइंस निकल रही हैं। Magnetic field lines, magnetic field को इमेजिन करने का तरीका है, हमने पढ़ा हुआ है ये, तो ऐसे निकल रही हैं और ये सब पॉजिटिव चार्ज से निकल रही हैं और आके निगेटिव चार्ज पे टर्मिनेट हो रही हैं। अब यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड में तो टर्मिनेट हो जाती थी, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हमेशा क्लोज लूप बनाती है, मतलब यहाँ पे जो आने के बाद वो ऐसे इधर को जा रही होंगी और ये ऐसे घूम करके इधर से आ रही हैं, ऐसे चल रहा है। मतलब मैग्नेटिक बार में मैग्नेट के बाहर लाइंस नॉर्थ टू साउथ चलती हैं और मैग्नेट के अंदर साउथ टू नॉर्थ चलती हैं।
तो ये पॉइंट नोट कर लेते हैं, ये कई बार पूछा गया है। Magnetic lines will be from north to south pole outside magnet. Inside magnet it will be from south to north pole. तो अब हम लोग मैग्नेटिक डाइपोल के बारे में देखने जा रहे हैं। तो यहाँ पे सब कुछ वही सेम एक्सप्रेशन आएँगे जो हमने इलेक्ट्रिक डाइपोल में देखा हुआ है। तो सबसे पहले हम इसके वजह से फील्ड निकालना सीखेंगे और फिर फोर्स निकालेंगे डाइपोल पे, टॉर्क निकालेंगे। जो जो हमने इलेक्ट्रिक में किया था वही सब यहाँ करेंगे। तो अब हम लोग देख रहे हैं magnetic field due to magnetic dipole. तो सबसे पहले हम एक सिंगल पोल की वजह से पहले मैग्नेटिक फील्ड निकालेंगे। Magnetic field due to magnetic pole. Suppose आपने यहाँ पे कोई एक पॉजिटिव मैग्नेटिक चार्ज रखा है, मतलब एक नॉर्थ पोल रखा है। हो सकता है इसका साउथ पोल जो है वो बहुत लंबा है, वो टेंडिंग टू इन्फिनिटी है, तो वो बहुत दूर है। तो यहाँ पे केवल एक पॉजिटिव मैग्नेटिक चार्ज है ना, एक आपने मैग्नेटिक बार रखा हुआ है जिसका दूसरा एंड इन्फिनिटी को जा रहा है। तो आप मान सकते हो कि यहाँ पे केवल एक पोल रखा है। तो इस पोल की वजह से अगर आर डिस्टेंस पे पूछा जाए मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, तो यहाँ पे सारा वैसे ही एक्सप्रेशन आएगा जैसा हमने इलेक्ट्रिक में पढ़ा था। पॉजिटिव चार्ज की वजह से यहाँ मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, वो प्रोपोर्शनल टू होगा कितना ज्यादा यहाँ पोल स्ट्रेंथ है, मतलब कितना ज्यादा मैग्नेटिक चार्ज है। मैग्नेटिक चार्ज केवल एक हाइपोथेटिकल चीज है समझने के लिए, पोल स्ट्रेंथ या मैग्नेटिक चार्ज हम ऐसे बोलते हैं। आपको हमेशा मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट ही मिलेगा और ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होगा डिस्टेंस के स्क्वायर के। तो इनको कंबाइन करके हम बोल सकते हैं जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड में था सब कुछ वही वही एक्सप्रेशन है, एम बाई आर स्क्वायर. यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट जो होगा उसको बोलेंगे mu naught by four pi M by R square. जैसे वहाँ पे होता था one by four pi epsilon naught, तो यहाँ पे mu naught by four pi होगा, जहाँ म्यू नॉट क्या होगा, परमेबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस।
जो हमने मैग्नेट में पढ़ा हुआ है ना, तो इसलिए मैं ये लिख नहीं रहा हूँ। तो ये हमारा मैग्नेटिक फील्ड हो गया। और इसका डायरेक्शन किधर होगा मैग्नेटिक फील्ड का इस पॉइंट पर? तो अगर आप पॉजिटिव मैग्नेटिक चार्ज की वजह से देख रहे हो, पॉजिटिव मैग्नेटिक चार्ज की वजह से इस पॉइंट पे magnetic field away from charge होगा, और निगेटिव मैग्नेटिक चार्ज की वजह से इस पॉइंट पे टुवर्ड्स चार्ज होगा। जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड में करते थे वही सेम चीज। पॉजिटिव मैग्नेटिक चार्ज मतलब north pole, negative magnetic charge मतलब साउथ पोल। तो अब ये कॉन्सेप्ट लगाते हुए हम आराम से इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल सकते हैं ड्यू टू मैग्नेटिक डाइपोल। तो अब हम लोग नेक्स्ट देख रहे हैं मैग्नेटिक फील्ड मतलब B due to magnetic dipole. अगर हमने मान लीजिए एक मैग्नेटिक डाइपोल लिया है ऐसे, जिसका ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, इसका कुछ डाइपोल मोमेंट है एम। हमने मान लिया यहाँ पे कुछ पॉजिटिव मैग्नेटिक चार्ज रखा है, यहाँ निगेटिव मैग्नेटिक चार्ज है, और इसके वजह से एक्सियल पोजीशन पे हम इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड निकाल रहे हैं ना, ये हम पहला निकाल रहे हैं एक्सियल पोजीशन पे, जैसे हमने उधर निकाला था इलेक्ट्रिक में वही सेम काम करेंगे। तो आप क्या करोगे, प्लस एम की वजह से देखोगे ये डिस्टेंस में कुछ हम मान लेते हैं एल है, तो या टू एल ले लेते हैं, ये टू एल है, तो हमारा जो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट होगा उसको बोल सकते हैं एम इंटू टू एल। अब यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड हम क्या बोलेंगे, प्लस एम की वजह से बोलेंगे इधर को हो रहा होगा, प्लस वाले मैग्नेटिक चार्ज की वजह से, और माइनस वाले की वजह से इधर को हो रहा होगा। तो नेट मैग्नेटिक फील्ड कितना बोलेंगे, पॉजिटिव वाले में से निगेटिव वाले का मैग्नेटिक फील्ड सब्ट्रैक्ट कर देंगे। पॉजिटिव की वजह से कितना आ रहा होगा, mu naught by four pi M by R square. यहाँ सेंटर से डिस्टेंस ये आर है ना, तो यहाँ से डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, आर माइनस एल का square minus mu naught by four pi M R plus L का स्क्वायर ना। यहाँ से डिस्टेंस are है तो यहाँ से डिस्टेंस ये एल प्लस are हो जाएगा। अब जैसे इलेक्ट्रिक डाइपोल में सॉल्व किया था, mu naught by four pi common कर लेंगे, एम कॉमन कर लेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ आ जाएगा आर प्लस एल का square minus R minus L का square upon R square minus L square का स्क्वायर। कुछ भी नया नहीं है ना यहाँ पर, जो भी हमने इलेक्ट्रिक डाइपोल में किया वही सेम डेरिवेशन है, बस प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट ये चेंज हो गया है, बाकी सब कुछ सेम है, क्यू की जगह एम लिखा हुआ है। तो हमारा नेट मैग्नेटिक फील्ड अब कितना आ जाएगा एक्सियल पोजीशन पे, mu naught by four pi M यहाँ एक बार ए प्लस बी लगा देंगे, एक बार ए माइनस बी, तो two R into two L, A plus B किया तो टू आर आया, ए माइनस बी किया तो टू एल आया, डिवाइडेड बाई, अब देखिए ये टू एल इंटू एम को हम मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा, और ये हमारा कांस्टेंट है ना, इसको अभी के लिख देते हैं, तो के, इसको हमने कुछ के लिख दिया, K M into two R upon में R square minus L square, ऐसा कुछ आया। अब अगर इसमें R is very very greater than two L, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, B equal to two K M upon में आर क्यूब। तो ये सेम वही आ गया जो एक्सियल पोजीशन पे इलेक्ट्रिक डाइपोल की वजह से आता था, two K P by R cube ना। और डायरेक्शन किधर होगा, जिधर मैग्नेटिक डाइपोल का डायरेक्शन है। अगर मैग्नेटिक डाइपोल मूवमेंट का डायरेक्शन इधर है तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन भी इधर को आएगा, चाहे आप इस साइड निकालो या फिर इस साइड निकालो ना, हमेशा एम के पैरेलल आएगा। सेम वही एक्सप्रेशन है इलेक्ट्रिक डाइपोल वाला, तो हमको वैसे ही याद रखेंगे। तो इन द सेम वे हम लोग इक्विटोरियल पोजीशन का प्रूव कर सकते हैं, पी एट इक्विटोरियल पोजीशन। अब मैं ये प्रूव नहीं कर रहा हूँ, इलेक्ट्रिक वाला रिजल्ट हम लोग को पता है, डायरेक्ट लिख दूंगा ना। हमने एक मैग्नेटिक डाइपोल ले लिया, मान लिया यहाँ पर नॉर्थ पोल है, यहाँ साउथ पोल, मतलब यहाँ पे प्लस एम चार्ज है, यहाँ पे माइनस एम चार्ज है, और हम इसके इक्विटोरियल पर यहाँ पे हमें निकालना है कितना है। तो हमें पता है कि प्लस की वजह से क्या हो रहा होगा, ऐसे जा रहा होगा, माइनस की वजह से टूवर्ड्स चार्ज आ रहा होगा, तो इनका नेट कुछ ऐसे आएगा है ना। मतलब जिधर को मैग्नेटिक डाइपोल मूवमेंट होता है उसके अपोजिट में बी आता है। और बी की वैल्यू कितनी होती है, तो हमने जैसे उधर देखा तो वही लगा दे रहा हूँ, के पी बाई आर क्यूब। तो यहाँ के पी मतलब M by R cube, M क्या है, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट ना, एम क्या है, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, इस मैग्नेटिक चार्ज इनटू दोनों के बीच की डिस्टेंस जो हमने पीछे देखा हुआ है वही, तो आप वैसे प्रूव कर सकते हो। और डायरेक्शन किधर होगा, एम के अपोजिट। अगर वेक्टर फॉर्म में लिखते हो तो एम के अपोजिट, यहाँ पीछे भी लिख देता हूँ वेक्टर फॉर्म में एम और बी का डायरेक्शन सेम होगा। अब सेम वे में हम लोग किसी एक्सियल कोई भी पोजीशन पर निकाल सकते हैं।
अगर हमने कोई भी एक मैग्नेटिक डाइपोल लिया है, मैग्नेटिक बार है, उसका मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट एम है, तो इसके वजह से अगर हमें थीटा पोजीशन पे निकालना है तो हम क्या करते थे, डाइपोल मोमेंट को रिजॉल्व कर लेते थे। एक इधर को हो जाएगा एम कॉस थीटा और एक इधर को आ जाएगा एम साइन थीटा। तो इस वाले डाइपोल की वजह से ये पोजीशन एक्सियल है ना, कितना हो जाएगा, कुछ बी वन मान लेते हैं, और इसके वजह से कुछ बी टू आ जाएगा, और इन दोनों का नेट इधर को हमारा नेट बी आ रहा होगा कुछ फाइव पोजीशन पे। बी वन की वैल्यू कितनी बोलेंगे, एम कॉस थीटा के वजह से है ना, ये इक्विटोरियल एक्सियल पोजीशन, एक्सियल पे कितना आता है टू के पी, के मतलब mu naught by four pi, K P, P यहाँ पे कितना बोलेंगे M cos theta, two K M by R cube, और बी टू कितना बोलेंगे ना, बी इसके लिए एम साइन थीटा के लिए यहाँ पे ये बी टू ले रहे हैं ना, दो डाइपोल है, इसका लिख लिया, अब इसका लिख रहे हैं, इसके लिए ये कौन सा है इक्विटोरियल, तो इक्विटोरियल पे डायरेक्शन क्या होगा इस एम साइन थीटा के अपोजिट, और वो कितना हो जाएगा K M sine theta upon R cube. Same वही इलेक्ट्रिक डाइपोल वाला कर रहा हूँ ना, इसलिए ज़्यादा समझाने की जरूरत नहीं है। तो नेट बी कितना हो जाएगा under root B one square plus B two square. अब इन सब की वैल्यू डाल देंगे बी वन और बी टू की, तो ये आ जाएगा K M by R cube under root one plus three cos square theta, जो हमने उधर देखा था के पी बाई are cube और under root one plus three cos square theta, वही आ गया। और फाई निकालना होगा तो यहाँ टेन फाई इक्वल टू क्या होगा B two by B one, B two by B one यहाँ वैल्यू डालेंगे तो ये आ जाएगा one by two tan theta. तो ऐसे हम कोई भी पोजीशन पर एक मैग्नेटिक डाइपोल के वजह से मैग्नेटिक फील्ड निकाल सकते हैं। तो अभी हमने मैग्नेटिक डाइपोल के वजह से मैग्नेटिक फील्ड निकालना सीखा। अब नेक्स्ट हम देखने जा रहे हैं कि अगर हम कोई मैग्नेटिक डाइपोल को किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो फोर्स और टॉर्क वगैरह कितना लगेगा। तो इसके लिए हम सबसे पहले देख रहे हैं फोर्स और मैग्नेटिक डाइपोल सिंगल पोल। पहले हम फोर्स निकालना सीख लेते हैं।
इसको हम चार्ज के टाइप से समझ सकते हैं। अगर कहीं पे नॉर्थ पोल रखा है तो हम मान सकते हैं वहाँ पे एक सिंगल पॉजिटिव पोल है। सिंगल पोल कैसे मानोगे कि एक पोल यहाँ है और दूसरा इनफाइनाइट पर है, एक बहुत लंबा मैग्नेटिक बार लिया है और इसको हमने कोई एक्सटर्नल मैग्नेटिक फ़ील्ड में रख दिया, तो अब इस पे फोर्स लगेगा। फोर्स वैसे ही आप निकाल सकते हो जैसे क्यू चार्ज को ई इलेक्ट्रिक फ़ील्ड में रखते थे, तो एम इंटू बी, और डायरेक्शन क्या होगा, जिधर पॉजिटिव चार्ज पे जिधर बी होगा उधर को फोर्स लगेगा। अगर निगेटिव चार्ज है और एक्सटर्नल मैग्नेटिक फ़ील्ड में रखा है तो यहाँ पे फोर्स अपोजिट में लग रहा होगा, इस पे फोर्स अपोजिट में लगेगा। फोर्स का मैग्नीट्यूड वही होगा एम इंटू बी। ठीक है, तो सेम वैसे ही हम निकालेंगे जैसे इलेक्ट्रिक पे निकालते थे। अगर वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो ऐसे बना देंगे, यहाँ चार्ज निगेटिव है तो खुद ही वेक्टर डायरेक्शन के साथ आ जाएगा। फिर नेक्स्ट अब हम लोग देख रहे हैं force on magnetic dipole in uniform magnetic field. ये वाला पार्ट पूरा का पूरा वही सेम है जो हमने पीछे देखा हुआ है ना। इसमें ज़्यादा मैं कुछ क्वेश्चन वगैरह नहीं कर रहा हूँ, एकदम जो आपने इलेक्ट्रिक डाइपोल में इतने क्वेश्चन किए हैं उससे बहुत सिंपल क्वेश्चन यहाँ होंगे, तो आप बस मॉड्यूल से इन चैप्टर एग्जाम्पल्स कर लेना, आराम से आप सब सॉल्व कर लोगे। तो हम लोग फोर्स ऑन मैग्नेटिक डाइपोल देख रहे हैं। अगर हमने एक मान लो मैग्नेटिक डाइपोल लिया, मतलब यहाँ अगर हमने बोला नॉर्थ पोल, मतलब यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज मानेंगे, यहाँ साउथ पोल मतलब निगेटिव मैग्नेटिक चार्ज। अगर हमने इसको यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फ़ील्ड में रख दिया तो मैग्नेट इस वाले पे फोर्स किधर लगेगा, इधर को, और इस वाले पे फोर्स किधर लगेगा, इधर को। तो नेट फोर्स कितना आएगा यहाँ पे, जीरो। यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फ़ील्ड में डाइपोल पे हमेशा नेट फोर्स जीरो आएगा। जो हमने इलेक्ट्रिक डाइपोल में देखा है वही सेम चीज होगी। फिर नेक्स्ट अगर हम देखें टॉर्क, अगर हम कोई बार ऐसे ले लेते हैं मैग्नेटिक बार जिसका नॉर्थ पोल इधर है साउथ पोल इधर है, और ऐसे ही मैग्नेटिक फ़ील्ड में रख दिया जो कि इससे थीटा एंगल पर है, तो ये वही सेम चीज हो गई। इधर एक डाइपोल रखा हुआ है और इधर मैग्नेटिक फील्ड है। तो सेम वैसे ही हम डिराइव कर सकते हैं जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड में डिराइव किया था, इस पर टॉर्क लगेगा, जैसे वहाँ होता था पी क्रॉस ई, तो यहाँ बोलेंगे एम क्रॉस बी, मैग्नीट्यूड वाइज बोलेंगे torque equal to M B sine theta. खुद ही ये क्लियर हो रहा होगा, समझ आ रहा होगा, इसमें कुछ समझाने जैसा नहीं है। फिर ऐसे ही हम लोग next potential energy of magnetic bar define कर सकते हैं। अगर हम कोई यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में एक कोई मैग्नेटिक डाइपोल रख देते हैं थीटा एंगल पर, तो सेम वैसे ही हम डिफाइन कर सकते हैं यहाँ पे potential energy minus M dot B, जैसे उधर होता था माइनस पी डॉट ई, और इसकी वैल्यू आ जाएगी minus M B cos theta. सब कुछ सेम है। एक बार आप ये पूरा थ्योरी देख लो वीडियो, फिर उसके बाद सारे सॉल्व एग्जाम्पल कर लेना और फिर इसके एक्सरसाइज कर लेना। एक दो बेसिक क्वेश्चन करा देता हूँ ना। परमानेंट मैग्नेट के बारे में हमें इतना ही देखना था ना, तो अब जैसे एक दो बेसिक क्वेश्चन कर लेते हैं। सपोज हमने एक मैग्नेटिक बार लिया जिसका मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट कुछ एम है, और अगर हम इसको बेंड करके ऐसा बना दें, ये एल लेंथ का कुछ मैग्नेटिक बार है, अगर हम इसको बेंड करके ऐसा कुछ शेप दे दें, एल शेप, बीच से हमने बेंड कर दिया, ये एल बाई टू है, ये एल बाई टू, तो नया मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट कितना होगा, नया मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट ये निकालना है। तो आप, आप ऐसे सोच सकते हो, यहाँ नॉर्थ पोल है, यहाँ साउथ पोल है, तो अभी क्या हुआ, ये नॉर्थ पोल यहाँ आ गया, ये साउथ पोल यहाँ आ गया, तो आप ये वाले डिस्टेंस लोगे ना मैग्नेटिक डाइपोल निकालने के लिए, ये वाली डिस्टेंस ना, तो ये कितना आ जाएगा, L by two root two L by two, मतलब एल बाई रूट टू आ जाएगा ये डिस्टेंस ना। और अगर मान लो यहाँ पर चार्ज आप वही मानोगे प्लस एम है, यहाँ माइनस एम है, तो एम की वैल्यू आप लिख रहे हो एम इंटू एल, तो यहाँ पे कितना बोलोगे, प्लस एम यहाँ है, माइनस एम यहाँ है, तो नया मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट कितना बोलेंगे, M into L by root two, मतलब आप क्या बोल सकते हो, इस एम इंटू एल को पुराना वाला एम बोलोगे, तो एम बाई रूट टू। तो एक तो हम ऐसे कर सकते थे, या फिर हम यहाँ पे ऐसे भी सोच सकते हैं, यहाँ प्लस एम चार्ज है, यहाँ माइनस एम चार्ज है, यहाँ पे यहाँ पे कुछ नहीं है, तो यहाँ आप मान लो यहाँ पे प्लस एम माइनस एम है और प्लस एम है, तो अब क्या होगा, एक डाइपोल ऐसे आ जाएगा माइनस से प्लस की तरफ और एक माइनस से प्लस की तरफ ये आ जाएगा, एम वन एम टू, दो डाइपोल हैं जो कि 90 डिग्री पे, इनका नेट निकाल लेंगे। इसका एम वन की वैल्यू निकालेंगे तो वो कितना आएगा, M into L by two, इसकी वैल्यू निकालेंगे तो वो भी कितना आएगा, M into L by two, ना, मतलब ये एम बाई टू है, ये भी एम बाई टू है, तो M by two M by two वाले दो डाइपोल 90 डिग्री पे रखे हैं, तो नेट उनका क्या आएगा, दो वेक्टर अगर 90 डिग्री पे रखे हैं तो under root A square plus B square plus two A B cos theta में डालेंगे, थीटा की वैल्यू 90 है तो under root A square plus B square, और ए और बी इक्वल हैं तो ये आ जाएगा root two M by two, मतलब एम बाई रूट टू। ठीक है, सबको क्लियर हो गया होगा मेरे हिसाब से। दो वेक्टर का एडिशन करना है ना, एक ये वेक्टर और एक ये वेक्टर, दोनों वेक्टर का मैग्नीट्यूड एम बाई टू है। तो ऐसे एकदम सिंपल क्वेश्चन आते हैं, तो आपको ये प्रैक्टिस कर लेना है। एक दो पॉइंट और बता देता हूँ, यहाँ पे एक चीज़ ये ध्यान रखना है, अगर हमने कोई भी मैग्नेटिक बार लिया और अगर हमने इसको इसके एक्सिस के पैरेलल अगर एन इक्वल पार्ट में डिवाइड किया, तो जो एक बनेगा, अगर हमने एन पार्ट में ऐसे डिवाइड कर रहे हैं, तो अब जो मैग्नेटिक चार्ज होगा हर एक का जो एक पार्ट बन के आएगा ना, अगर यहाँ पे प्लस एम चार्ज पहले रखा था और यहाँ माइनस एम, तो अब यहाँ पे चार्ज कितना आएगा, एम बाई एन, लेंथ उतनी ही होगी। तो अगर हमारा पहले का dipole moment M equal to था एम इंटू एल, तो नया डाइपोल मोमेंट एक पार्ट का कितना आएगा, M by N into L, मतलब एम बाई एन, जब हम एक्सिस के लॉन्ग कट कर रहे हैं। और अगर हमने ऐसे एन इक्वल पार्ट में कट किया लेंथ के परपेंडिकुलर, तो अब हर एक पार्ट का क्या हो जाएगा, हर एक पार्ट एक नया मैग्नेट बन जाएगा, लेकिन इस बार पोल स्ट्रेंथ चेंज नहीं होगी ना। अगर यहाँ माइनस एम चार्ज है, यहाँ प्लस एम चार्ज है, तो यहाँ पे अभी माइनस एम आएगा और यहाँ पे प्लस एम आएगा, लेकिन लेंथ अब एन एल बाई एन हो गई। तो नया हमारा मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट कितना हो जाएगा, M into L by N, तो फिर से ये एम बाई एन आया। तो ऐसे कुछ भी सिचुएशन आ सकता है, तो जैसा रहेगा वैसा हम सॉल्व कर लेंगे ना। ये ध्यान रखेंगे कि अगर हम एक्स ये पोल ये इसको लेंथ के लॉन्ग कट करते हैं तो पोल स्ट्रेंथ चेंज होती है ना, अगर लेंथ के परपेंडिकुलर कट करेंगे तो पोल स्ट्रेंथ चेंज नहीं होगी।
तो ये हमारा परमानेंट मैग्नेट के बारे में था। अब हम नेक्स्ट पार्ट देखने जा रहे हैं, अर्थ मैग्नेटिक फील्ड, अर्थ की वजह से magnetic field, magnetic field of earth. देखो, आपको ये पता है कि जब भी हम कोई भी मैग्नेटिक बार को फ्रीली सस्पेंड करते हैं तो वो हमेशा जियोग्राफिकल नॉर्थ साउथ में रुकता है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि अर्थ की वजह से भी मैग्नेटिक फील्ड होता है, तो एक मैग्नेटिक डाइपोल हमेशा अपने को उस डायरेक्शन में अलाइन कर ले रहा है। तो ये अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड हमें समझना है कि कहाँ पे होता है, कि, कि, किस डायरेक्शन में होता है और कितना होता है। तो इसको समझने के लिए हम ऐसे इमेजिन करते हैं, अगर ये हमारा अर्थ है तो मैग्नेटिक फील्ड को समझने के लिए हम ऐसे सोचते हैं कि ये अर्थ का एक्सिस है, हम ऐसे मानेंगे कि इसके अंदर एक मैग्नेट रखा हुआ है। एक मिनट, हम यहाँ पे मानते हैं कि ऐसा कुछ है नहीं, लेकिन अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड को समझने के लिए हम ऐसा इमेजिन करते हैं कि इसके अंदर एक ऐसे कोई मैग्नेट रखा हुआ है और जिधर अर्थ का हम बोलते हैं नॉर्थ पोल है, नॉर्थ मतलब ये कौन सा जियोग्राफिकल नॉर्थ ना, अर्थ वाले को बोलेंगे जियोग्राफिकल नॉर्थ पोल, उधर इस मैग्नेट का साउथ पोल मानेंगे तो हम बोलेंगे इस साइड में मैग्नेटिक साउथ पोल है, मैग्नेटिक साउथ पोल, यहाँ पर जियोग्राफिकल साउथ है और यहाँ पे मैग्नेट का हम मानते हैं कि नॉर्थ पोल रखा है ना, नॉर्थ के साइड में मैग्नेट का साउथ और साउथ के साइड में मैग्नेट का नॉर्थ, ऐसे रखना है मैग्नेट को ना। ऐसे अगर हम इमेजिन करेंगे तो हम यहाँ अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड को इजीली समझ सकते हैं। यहाँ पे इसको बोलेंगे मैग्नेटिक नॉर्थ पोल। अब देखिए ये वाला जो लाइन है इसको हम जियोग्राफिकल एक्सिस बोलेंगे, और जो ऐसे लाइन जा रही होगी मैग्नेटिक नॉर्थ साउथ से जो लाइन जा रही है, इसको बोलते हैं मैग्नेटिक एक्सिस। इन दोनों एक्सिस के बीच का ये जो एंगल होता है वो हम करीब लेते हैं 11.3 डिग्री। ये अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग है, जो एनसीईआरटी में लिखा है आपको वही फॉलो करना है। तो एनसीईआरटी में 11.3 डिग्री दिया है तो हम लोग वही फॉलो कर रहे हैं। तो अब देखो अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड को आप ऐसे समझ सकते हो कि यहाँ से ऐसे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकल रही हैं, जैसे मैग्नेटिक बार से निकलती हैं और ऐसे जा करके इधर टर्मिनेट हो रही हैं, यहाँ पे जा करके ऐसे टर्मिनेट हो रही हैं। ऐसे बहुत सारी लाइंस निकाल सकते हैं, मैंने दो लाइंस ही दिखाई हैं। यहाँ पे एक और टर्म हम लोग डिफाइन करते हैं इक्वेटर, जैसे जो यहाँ पे हमने ऐसे सर्कल बनाएंगे, इसको हम लोग जियोग्राफिकल जो इक्वेटर बोलेंगे। एक ऐसे सर्कल बन रहा होगा ना, और एक हमारा ऐसा इसके सरफेस पे जो सर्कल बनाएंगे जो इस एक्सिस के परपेंडिकुलर होगा, मैग्नेटिक एक्सिस के परपेंडिकुलर। अगर हमने मैग्नेटिक एक्सिस के परपेंडिकुलर ऐसा एक बनाया तो ये वाला जो हमने अर्थ सरफेस पे सर्कल बनाया है ये मैग्नेटिक इक्वेटर है। तो यहाँ पे ये वाला जियोग्राफिकल इक्वेटर और ये वाले को बोलते हैं मैग्नेटिक इक्वेटर। तो ये कुछ कुछ टर्म्स थे। इसके अलावा दो कुछ और टर्म्स हैं वो भी हम लोग देख लेते हैं। मैग्नेटिक फील्ड को स्टडी करने में हमें इजी रहेगा। जैसे एक टर्म यहाँ पर आएगा, बेसिक टर्म्स हम लोग पहले देख रहे हैं ना, बेसिक टर्म्स देख लेते हैं, फिर हम लोग इसके बारे में स्टडी करते हैं। तो इसमें जैसे हमने एक देखा geographical axis, geographical axis, geographical axis क्या है? Line joining geographical north and south pole will be geographical axis.
Geographical north and geographical south, ये वाली लाइन ना, ये वाली जो लाइन है ये जियोग्राफिकल एक्सिस है। फिर ऐसे ही एक हम लोग टर्म डिफाइन करते हैं, जियोग्राफिकल इक्वेटर। जियोग्राफिकल इक्वेटर मतलब ये वाला, ये क्या है, सबसे बड़ा सर्कल है जो अर्थ सरफेस पे हम ड्रॉ कर सकते हैं, परपेंडिकुलर टू मैग्नेटिक एक्सिस ना, मैग्नेट सॉरी जियोग्राफिकल एक्सिस के परपेंडिकुलर सबसे बड़ा सर्कल ना। तो ये क्या है, greatest circle on earth surface perpendicular to geographical axis. फिर एक टर्म हम लोग डिफाइन करते हैं जियोग्राफिकल मेरिडियन। जियोग्राफिकल मेरिडियन कहीं पे भी क्या हो रहा होगा, जियोग्राफिकल नॉर्थ साउथ पोल को कंटेन करने वाला। मान लीजिए इधर जियोग्राफिकल नॉर्थ है, इधर जियोग्राफिकल नॉर्थ, तो इस डायरेक्शन में जो वर्टिकल प्लेन होगा नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में, जियोग्राफिकल नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में जो हमारा वर्टिकल प्लेन होगा, वर्टिकल प्लेन तो हम किधर भी बना सकते हैं ना, तो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में जो वर्टिकल प्लेन होगा उसको हम बोलेंगे जियोग्राफिकल मेरिडियन। तो ये क्या है, vertical plane along geographical north and geographical south direction. Same way में कुछ और हम ऐसे ही टर्म्स डिफाइन करते हैं। मैग्नेटिक एक्सिस, मैग्नेटिक एक्सिस क्या होगा, line joining magnetic north and magnetic south pole.
Magnetic north and magnetic south pole, ये शॉर्ट में लिख दिया मैग्नेटिक नॉर्थ मैग्नेटिक साउथ। फिर होगा मैग्नेटिक इक्वेटर। मैग्नेटिक इक्वेटर क्या है? अर्थ सरफेस पे जो सबसे बड़ा सर्कल हम ड्रॉ कर सकते हैं परपेंडिकुलर टू मैग्नेटिक एक्सिस। फिर यहाँ पर एक टर्म ऐसे ही हम डिफाइन करेंगे, जैसे जियोग्राफिकल मेरिडियन डिफाइन किया था वैसे ही जियोग्राफिकल सॉरी मैग्नेटिक मेरिडियन, जिसको शॉर्ट में एम एम बोलेंगे ना। ये क्या होगा? ऐसा वर्टिकल प्लेन जो कि geographical sorry magnetic north south direction में होगा। मान लीजिए मैग्नेटिक नॉर्थ मैग्नेटिक साउथ इधर ले लिया, इधर मैग्नेटिक नॉर्थ ले लिया, तो इनको लेते हुए एक वर्टिकल प्लेन। तो ये क्या है? Vertical plane containing magnetic south and magnetic north pole. फिर दो और ऐसे ही बेसिक टर्म्स हैं, जैसे एक है डिक्लिनेशन। तो देखिए डिक्लिनेशन क्या है, कोई जरूरी नहीं होता है कि जो मैग्नेटिक मेरिडियन और जियोग्राफिकल मेरिडियन है वो एक ही डायरेक्शन में आए ना, इनके बीच में कुछ भी एंगल आ सकता है। तो सपोज कहीं पर इस डायरेक्शन में जियोग्राफिकल मेरिडियन है, ये हमारा जियोग्राफिकल मेरिडियन है, और जबकि vertical plane containing magnetic north south pole कुछ इधर आया, ये वर्टिकल प्लेन, ये मैग्नेटिक मेरिडियन है। तो इनके बीच का ये जो एंगल आएगा ना, इसके बीच में ये जो एंगल आ रहा है थीटा, या फाई से दिखा देता हूँ, इनके बीच में ये जो एंगल आ रहा है फाई ना, इसको हम लोग नाम देंगे डिक्लिनेशन, डिक्लिनेशन या एंगल ऑफ डिक्लिनेशन।
तो ये क्या है? Angle between geographical meridian and magnetic meridian ना जी एम मतलब जियोग्राफिकल मेरिडियन एम एम मतलब मैग्नेटिक मेरिडियन ना, ये मैग्नेटिक मेरिडियन है और ये वाला जियोग्राफिकल मेरिडियन है। तो ये क्या है? ठीक है, ये हुआ। अब नेक्स्ट हम लोग देख रहे हैं इंक्लिनेशन या एंगल ऑफ डिप ना, एक लास्ट और हमारा यहाँ पे ध्यान रखना है, इंक्लिनेशन और एंगल ऑफ डिप। इंक्लिनेशन या एंगल ऑफ डिप देखो क्या होता है। देखो हमें ये पता है कि अर्थ के सराउंडिंग में जो मैग्नेटिक फील्ड है ना, उसको इमेजिन करने के लिए हम ऐसे एक अंदर मैग्नेटिक बार रख के सोचते हैं, ऐसा कुछ है नहीं ना, ऐसे सोचते हैं। तो जैसे ऐसे ये लाइंस निकल रही हैं और जा करके इधर टर्मिनेट हो रही हैं। तो अब जैसे इस पॉइंट पे अगर आप खड़े हो तो इस पॉइंट पे आप खड़े हो तो आपके लिए हॉरिजॉन्टल मतलब यहाँ का जो टेंजेंट हुआ ये आपके लिए हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन है, ये हॉरिजॉन्टल है यहाँ पे इस पॉइंट पर। तो जो भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे निकल रही हैं ना, यहाँ पर आप हो तो जो भी हॉरिजॉन्टल मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो क्या हॉरिजॉन्टल के डायरेक्शन में है या उससे कुछ एंगल पर है। तो आप देख रहे हो कुछ एंगल पे जा रही हैं ना, और ऐसे जाते जाते जब आप यहाँ पर आओगे तो यहाँ पे आओगे तो ये देख रहे हो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल मतलब ये वाली लाइन ना, कोई भी जगह पे हॉरिजॉन्टल मतलब अर्थ सरफेस के टेंजेंट वाली लाइन। तो यहाँ पे आते आते ये क्या हो जाएगा, उसके पैरेलल हो जाएगा। फिर जब आगे बढ़ोगे इस मैग्नेटिक इक्वेटर के आगे चले जाओगे तो जैसे यहाँ हो तो यहाँ पर ये हॉरिजॉन्टल है, तो जो भी लाइंस आ रही होंगी ना, जो भी यहाँ पे जैसे लाइंस हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन ये है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कुछ ऐसे आ रही हैं, तो ये ऐसे नीचे को जा रही होगी। तो हर एक जगह पे मैग्नेटिक फील्ड लाइन हॉरिजॉन्टल के साथ क्या एंगल बना रही है ना, इसी को हम लोग इंक्लिनेशन बोलते हैं। इसको कुछ थीटा से दिखा रहे हैं ना, हर एक जगह पे यहाँ पे ये थीटा है, हर एक जगह पर मैग्नेटिक फील्ड लाइन हॉरिजॉन्टल के साथ क्या एंगल बना रही है, यही हमारा एंगल ऑफ डिप है। और ये हम निकालते कैसे किसी भी जगह पर, तो अगर हम कोई भी मैग्नेटिक बार को फ्रीली सस्पेंड करें, अगर हम मैग्नेटिक बार को फ्रीली सस्पेंड करें तो वो हमेशा अपने को मैग्नेटिक फील्ड लाइन के अलॉन्ग इंक्लाइन कर लेगा। मान लीजिए आपने कहीं सस्पेंड किया वो ऐसे जाके रुका, तो इसका मतलब है यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है वो ऐसे जा रही होंगी ना, नीचे को जा रही होंगी, मतलब यहाँ पे ये वाला जगह होगा, यहाँ नीचे को आ रही है ना, इधर के साइड में सरफेस से ऊपर को उठ रही है, तो अगर ऐसे जा रही है तो वो भी खुद को ऐसे रुकेगा। तो यहाँ पे जो भी हॉरिजॉन्टल के साथ ये एंगल आएगा ना, यही हमारा एंगल ऑफ डिप है ना। ये हम किस जगह का डायग्राम दिखा रहे हैं, ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का, इस साइड में नीचे को लाइंस आ रही है ना। अगर आप इस साइड देखोगे तो यहाँ पर ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ऐसा दिख रहा होगा। साउदर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऊपर को उठ रही होंगी ना, सरफेस से ऊपर को जा रही होंगी, तो ये कुछ ऐसे रुकेगा, मतलब मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे जा रही होंगी। तो ये जो हॉरिजॉन्टल के साथ ये एंगल बन रहा है ना, ये हमारा एंगल ऑफ डिप है ना। तो एंगल ऑफ डिप क्या हुआ, कोई भी जगह पर मैग्नेटिक फील्ड लाइन का हॉरिजॉन्टल के साथ जो एंगल होगा वही एंगल ऑफ डिप है। और या फिर आप उसको ऐसे बोल सकते हो कि मैग्नेटिक निडल को अगर हम फ्रीली सस्पेंड करें तो वो हॉरिजॉन्टल से जितना एंगल बनाएगी वही वहां पे एंगल ऑफ डिप है ना। ये क्या हुआ, angle of dip is angle between magnetic field and magnetic field and horizontal, ये हॉरिजॉन्टल लिखा है शॉर्ट में ना, लाइन ना, या फिर हम ऐसे बोल सकते हैं कि if a magnetic needle या magnetic bar is freely suspended then angle of magnetic needle with horizontal Is called angle of dip और इंक्लिनेशन। अब देखिए ये इंक्लिनेशन या फिर एंगल ऑफ डिप को लेकर के हमने मैग्नेटिक फील्ड के कंपोनेंट बनाए हैं। सपोज कहीं पर ये मैग्नेटिक मेरिडियन हमने बनाया हुआ है, ये मैग्नेटिक मेरिडियन है, मतलब इधर कुछ मैग्नेटिक साउथ रहा होगा, इधर कुछ मैग्नेटिक नॉर्थ है। अभी नॉर्थ साउथ नहीं दिखाते हैं, बस मैग्नेटिक मेरिडियन है, मतलब एक प्लेन जो कि मैग्नेटिक नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में है। मान लीजिए यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे कुछ आ रही है, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन का ये हॉरिजॉन्टल के साथ जो एंगल बनेगा यही हमारा एंगल ऑफ डिप है। तो अगर हम इस बी का हॉरिजॉन्टल में कंपोनेंट निकालें तो वो कितना आ जाएगा, बी कॉस थीटा, और वर्टिकल में कंपोनेंट निकालें तो वो कितना आ जाएगा, बी साइन थीटा। तो कोई भी जगह पे horizontal component of magnetic field क्या होगा, B cos theta, vertical component होगा बी साइन थीटा, जहाँ थीटा क्या है, एंगल ऑफ डिप। तो अगर हम लोग इनको डिवाइड करें, इक्वेशन टू को इक्वेशन वन से डिवाइड करें, तो tan theta equal to क्या आएगा, vertical component upon horizontal component. अगर हमें कंपोनेंट्स पता है मैग्नेटिक फील्ड के तो हम ऐसे वहां पे एंगल ऑफ डिप निकाल सकते हैं। अब देखिए अभी जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो तो मैग्नेटिक मेरिडियन में होगा हमेशा, मैग्नेटिक फील्ड तो हमेशा मैग्नेटिक मेरिडियन में ऐसे आप रिजॉल्व करोगे ना, उसको जब आप रिजॉल्व करोगे मैग्नेटिक मेरिडियन में तो ऐसे आएगा। लेकिन कई बार हम क्या करते हैं, हम मैग्नेटिक मेरिडियन ना लेकर के इससे कोई एंगल पे वर्टिकल प्लेन ले लेते हैं मैग्नेटिक मेरिडियन से, तो उस टाइम पर हम apparent angle of dip define करते हैं। तो यहाँ पर एक और टर्म यूज होगा, apparent angle of dip. Suppose हमने एक वर्टिकल प्लेन लिया, ये कोई भी प्लेन हो सकता है, और हमारा मैग्नेटिक मेरिडियन ये है, ये हमारा मैग्नेटिक मेरिडियन है, ये कोई और प्लेन है जो इनके बीच में कुछ अल्फा एंगल बन रहा है, और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे मैग्नेटिक मेरिडियन में आ रही है बी। तो जो हम इसको रिजॉल्व करेंगे ये हमारा थीटा है, इधर बी एच आ जाएगा, इधर बी वी आ जाएगा। तो बी एच की वैल्यू कितनी है, बी कॉस थीटा और बी वी की वैल्यू कितनी है? बी साइन थीटा लेकिन अगर हम उसका इस प्लेन में हॉरिजॉन्टल लाइन से हम एंगल देखें तो वो जो एंगल होगा, वो हमारा अपेरेंट एंगल ऑफ़ डिप होगा। तो अगर ये हमारा बी एच है तो इधर को हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कितना आएगा? B H dash B H dash की वैल्यू हम बोल सकते हैं बी एच इधर को कंपोनेंट लेंगे ना, ये एंगल अल्फ़ा है तो बी एच कॉस अल्फ़ा तो इस वाले प्लेन में वर्टिकल तो उतना ही दिखेगा, लेकिन हॉरिजॉन्टल इतना दिखेगा। तो अगर कोई मान लो इस प्लेन में अपना मैग्नेटिक निडल रखा हुआ है तो उसको एंगल कितना दिख रहा होगा? एंगल ऑफ़ डिप के लिए वो ये वाला कॉन्सेप्ट लगाएगा tan theta equal to B V by B H तो इस टाइम पे tan theta को थीटा डैश लिख रहे हैं, ये अपेरेंट एंगल ऑफ़ डिप है ना, थीटा डैश। तो वो क्या सोचेगा? B V by B H लगा देता हूँ, बट उसका B H actual B H नहीं है, बी एच डैश है। तो उसके लिए जो अपेरेंट एंगल ऑफ़ डिप दिखेगा वो दिखेगा बी साइन थीटा अपॉन में बी कॉस थीटा, ये बी एच का कंपोनेंट कॉस अल्फ़ा। तो ये आ जाएगा tan theta dash equal to tan theta upon में कॉस अल्फ़ा। तो अगर आप मैग्नेटिक मेरिडियन में, ये ध्यान रखना है कि angle of dip magnetic meridian में डिफाइन है। अगर आप कोई और वर्टिकल प्लेन में लेते हो तो वहाँ जो एंगल आएगा मैग्नेटिक निडल का हॉरिजॉन्टल के साथ, उसको हम फिर अपेरेंट एंगल ऑफ़ डिप बोलते हैं ना। यहाँ पे theta dash apparent angle of dip है ना, और ये हमारा एंगल ऑफ़ डिप है थीटा। तो इसमें हमें देखिए इतना ही करना रहता है अर्थ मैग्नेटिक फ़ील्ड में, ये जो बेसिक टर्म्स हैं बस वही समझना रहता है। इन पे एक दो मैं प्रॉब्लम करा देता हूँ, एकदम बेसिक बेसिक प्रॉब्लम आते हैं। तो जैसे ये हम प्रॉब्लम करते हैं कि किसी प्लेस पे horizontal component of earth magnetic field is root three times of vertical component, और हमें ये मेंशन नहीं है कि कौन से मेरिडियन में, तो हम यही मानेंगे कि मैग्नेटिक मेरिडियन में है ना। बाय डिफ़ॉल्ट मैग्नेटिक फ़ील्ड अगर हम कुछ भी मेंशन कर रहे हैं, मेजर कर रहे हैं, तो मैग्नेटिक मेरिडियन में कर रहे होंगे। तो हम यहाँ पे एंगल ऑफ़ डिप का फॉर्मूला लगा देंगे, tan theta equal to vertical component upon horizontal component. तो ये हमारा आ जाएगा रूट थ्री, मतलब थीटा is sixty degree. वहाँ पे अगर हम मैग्नेटिक निडल को फ्रीली सस्पेंड करें तो वो गड़बड़ कर दिया मैंने, ये वन बाई रूट थ्री आएगा ना, बी एच को नीचे रखना है तो वन बाई रूट थ्री, तो ये थर्टी डिग्री आ जाएगा।
एक और ऐसे ही सिंपल सा प्रॉब्लम करते हैं। तो देखिए इसमें प्रॉब्लम में क्या दिया हुआ है कि कोई मैग्नेटिक निडल है जो free to rotate in vertical plane है ना। आपने कोई मैग्नेटिक निडल को कहीं पे रखा तो वो बस वर्टिकल में रोटेट कर सकती है ना, हॉरिजॉन्टल में नहीं जाएगी। आपने जिस वर्टिकल प्लेन में रख दिया उसी में वो बस रोटेट कर सकती है। और अब वो कोई जरूरी नहीं कि वो जो प्लेन आपने लिया वो मैग्नेटिक मेरिडियन हो ना, कोई भी प्लेन हो सकता है, तो अब वो उसमें ही रोटेट करेगी केवल। और वो प्लेन जो है 60 डिग्री बना रहा है मैग्नेटिक मेरिडियन से। अगर हमने हमारा सपोज कोई ये प्लेन लिया और मैग्नेटिक मेरिडियन इधर को है, तो इससे ये 60 डिग्री जो अल्फा हमने लिया तो वो 60 डिग्री बना रहा है। और हमारा मैग्नेटिक निडल इस वाले प्लेन में ही वर्टिकल प्लेन में रोटेट कर सकता है। और ये इस प्लेन में, इस प्लेन में वो हॉरिजॉन्टल से 60 डिग्री, हॉरिजॉन्टल से इतने एंगल पे रुक रहा है। इस वाले प्लेन में अगर हॉरिजॉन्टल से एंगल देखेंगे तो वो क्या है, हमारा एपेरेंट एंगल ऑफ डिप है। तो एपेरेंट एंगल ऑफ डिप हमें दिया है tan inverse two by root three, और हमें पूछा गया एक्चुअल एंगल ऑफ डिप, मतलब हमें थीटा पूछा है। तो अभी हमने देखा ना tan theta dash equal to क्या आता है, tan theta by cos alpha. तो अगर हमें tan theta निकालना है तो हम tan theta dash into cos alpha रख देंगे। tan theta dash की वैल्यू कितनी है, two by root three. Cos alpha कितना आएगा, कॉस सिक्सटी मतलब ये, तो वन बाई रूट थ्री। तो वहां पे एक्चुअल एंगल ऑफ डिप कितना है, थर्टी डिग्री। तो बस आपको देखिए ये यहाँ पे अगर टर्म्स क्लियर हैं, कौन सा टर्म क्या बता रहा है, तो क्वेश्चन आराम से सॉल्व हो जाते हैं ना। अगर आपको पता होना चाहिए मैग्नेटिक मेरिडियन क्या है, जियोग्राफिकल मेरिडियन क्या है, एंगल ऑफ डिप क्या है, डिक्लिनेशन क्या है, इंक्लिनेशन क्या है, ये सब टर्म्स पता होंगे तो एकदम सिंपल क्वेश्चन होते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग यहीं तक कर रहे हैं। अब अभी हमने मैग्नेट्स के बारे में देख लिया, अब हम लोग नॉन मैग्नेट्स के बारे में देखेंगे। तो ये अब आधा घंटा का और बचा हुआ है, ये मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा। तब तक आप इन टेक्स्ट वन तक Magnetic Properties of Matter से इलस्ट्रेशन वन टू टेन और इन टेक्स्ट वन आप कर सकते हैं ना। अब आप होमवर्क में इलस्ट्रेशन वन टू टेन कर सकते हैं और in text exercise one cover कर सकते हैं ना। ये Magnetic Properties of Matter module five में चैप्टर टू की बात हो रही है ना, chapter two Magnetic Properties of Matter ना, इस चैप्टर से ये आप, आप कर सकते हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं थोड़ा सा और बचा हुआ है मैग्नेटिक नॉन मैग्नेट्स के बारे में, तो वो कवर करूंगा। Thank you everyone.